हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Home Education में। तो डियर स्टूडेंट, आज का ये वीडियो जो है बहुत खास होने वाला है उन स्टूडेंट के लिए जो यूपी बोर्ड 2023 में एग्ज़ाम देने वाले हैं या देने की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये जो है वीडियो जो है बहुत खास होने वाला है। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो आज हम इस वीडियो में बताएंगे यूपी बोर्ड परीक्षा को लेकर सबसे बड़ा अपडेट निकल कर आ रहा है, क्या है वह अपडेट इस वीडियो में हम बताएंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो देखिए, यूपी बोर्ड एग्ज़ाम 2023 यूपी बोर्ड के छात्रों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। ये खुशखबरी आप लोग सुनकर बहुत उछल कूद करने वाले हैं। इस वीडियो में एंड तक जरूर देखिए। आप लोग जानते हैं कि यूपी बोर्ड परीक्षा 2023, 2023 फरवरी में होने वाला था, लेकिन अब मार्च में होगा। क्यों क्यों होगा मार्च में, इस वीडियो में हम बताएंगे क्यों होगा मार्च में। तो पहला रहा सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ है। देखिए, बहुत ऐसे स्कूल और कॉलेज हैं जिनमें जो सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ है, क्योंकि देरी से किताब मिला है, इसीलिए जो है सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ है। तो इसी कारण ये एग्ज़ाम जो है टाली जा सकती है। ठीक है, मार्च में हो सकता है एग्ज़ाम, फरवरी में नहीं लेकिन मार्च में ज़रूर होगा। अब देखते हैं अगला जो है, अगला का है, अगला है कब होगी परीक्षा। तो देखिए, फरवरी में परीक्षा था तो अब मार्च में जा सकता है, तो मार्च में एग्ज़ाम हो सकता है। स्टूडेंट अपने एग्ज़ाम की तैयारी ज़रूर करें और करते रहें। उसके बाद से देख लेते हैं time table. Time table change भी हो सकता है, हो सकता है दो तीन दिन में आपका जो है टाइम टेबल जो है नया टाइम टेबल आ सकता है। उसके बाद से देख लेते हैं छात्र अपनी तैयारी करते रहें। देखिए, एग्ज़ाम होना अनिवार्य है, आप अपना तैयारी करते रहिए एग्ज़ाम के लिए। तो अब एग्ज़ाम फरवरी से नहीं मार्च से होने वाला है, यह निश्चित है कि।